तो Haryana मंत्रिमंडल की अहम बैठक हुई, काफी अहम मुद्दों पर चर्चा की गई। तमाम जानकारी विस्तार से देंगे हमारे वरिष्ठ संवाददाता पवन सिवर, लाइव हमारे साथ जुड़ गए। पवन, जो बजट अब 25 फरवरी को पेश होने वाला था, सूत्र बता रहे थे, लेकिन अब वो 2 मार्च को फिक्स हो गया है। 2 मार्च को बजट पेश होगा। और क्या कुछ अहम रहा इस बैठक में?
आ, बिल्कुल देखिए, हरियाणा विधानसभा का जो बजट सत्र है वो 2 मार्च से शुरू होगा और पहले 25 फरवरी से सरकार जो है वो बजट सत्र बुलाने की तैयारी में थी, लेकिन आज जब हरियाणा मंत्रिमंडल की बैठक हुई तो मंत्रिमंडल की बैठक में 25 फरवरी की बजाय जो बजट सत्र है वो 2 मार्च से शुरू करने पर सहमति बनी और इसी के चलते कैबिनेट ने बजट, बजट सत्र की तारीख जो है वो 2 मार्च तय की है। यानी 2 मार्च को हरियाणा विधानसभा का बजट सत्र शुरू होगा। लेकिन बजट हरियाणा का कब पेश किया जाएगा, बजट सत्र की अवधि कितनी होगी, ये बिजनेस एडवाइजरी कमेटी की जो बैठक होगी उसमें तय किया जाएगा। आज हुई कैबिनेट की बैठक में तमाम जो फैसले हैं वो लिए गए हैं। कैबिनेट की बैठक के बाद हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और कैबिनेट में लिए गए फैसलों की जानकारी दी है। सीएम ने बताया है कि जो बजट सत्र है वो 2 मार्च से बुलाया गया है और इसके लिए राज्यपाल के पास प्रस्ताव जो है वो आज कैबिनेट में पास करके भेज दिया गया है। राज्यपाल से मंजूरी के बाद जो है वो आगे की इसमें कार्रवाई बढ़ाई जाएगी। इसके साथ साथ मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने जो कैबिनेट में फैसले लिए गए हैं उनकी जो जानकारी दी है उसमें एक सबसे बड़ा फैसला सरकार ने लिया है कि धर्मांतरण को लेकर एक विधेयक जो है वो सरकार इस बार बजट सत्र में लेकर आ रही है। प्रदेश में कोई भी धर्मांतरण से जुड़े जो मामले हैं वो जो लगातार चर्चा में रहे, उसके बाद सरकार ने ये फैसला किया है कि कोई भी जबरदस्ती धर्मांतरण का परिवर्तन ना हो, धर्म परिवर्तन ना करवाए। इसके लिए सरकार जो है वो धर्मांतरण को लेकर एक विधेयक जो है वो सदन में बजट सत्र में लेकर आएगी। मुख्यमंत्री ने कहा है कि अगर कोई धर्म बदलना चाहता है तो जिला प्रशासन के पास उसको आवेदन करना होगा मंजूरी के लिए कि वो क्यों धर्म परिवर्तन कर रहा है, क्या कारण है। यानी मुख्यमंत्री का साफ कहना था कि कोई जबरदस्ती या दबाव में कोई धर्म का परिवर्तन ना करे। इसको लेकर ये जो बिल है ये सरकार बजट सत्र में लेकर आ रही है और इसको लेकर तमाम प्रावधान जो है वो किए गए हैं। सजा से लेकर जुर्माने तक के प्रावधान जो हैं वो इस बिल में किए गए हैं। इसके साथ ही मुख्यमंत्री ने ये जानकारी दी है कि जो ऐसे विधेयक हैं राजस्व विभाग से जुड़े हुए कुछ ऐसे नियम हैं जो करीब 20 जिनकी संख्या है, तो उनको रद्द करने के लिए भी एक बिल जो है वो इस बार बजट सत्र में सरकार लेकर आ रही है। यानी राजस्व से जुड़े मामलों में करीब 20 विधेयक ऐसे हैं जो जिनकी अब जरूरत नहीं है, जिनकी अब उपयोगिता नहीं रह गई है, उनको निरस्त करने के लिए, उनको रद्द करने के लिए एक निरस्त विधेयक 2022-21 जो है वो सदन के पटल पर सरकार रखेगी। ये जानकारी मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने दी है। मुख्यमंत्री ने बताया कि आज की कैबिनेट की बैठक में अट्ठाईस एजेंडों पर चर्चा हुई है और इन एजेंडों के ऊपर कैबिनेट की मोहर लगाई गई है, जिसमें आज जो है वो एक फैसला है कि जो प्रदेश में जो पंजाब डिस्टिलरीज एक्ट बना हुआ है उसमें एक अमेंडमेंट किया गया है और अब जो डिस्टिलरीज है वहां पर फ्लो मीटर लगेंगे। पूरा एक तरह से जानकारी जो है वो कितनी उनके पास स्पिरिट उपलब्ध है, डिस्टिलरीज में कितना उनके पास उत्पादन के लिए मटेरियल उपलब्ध है, यानी पूरी एक जो है वो जानकारी विभाग के पास, सरकार के पास रहे, यानी ट्रांसपेरेंसी रहे, उसको लेकर एक अमेंडमेंट जो है वो की गई है। इसी के साथ साथ जो है वो शाहबाद का जो शुगर मिल है उसकी क्षमता बढ़ाने और उसमें एथेनॉल प्लांट लगाने को भी कैबिनेट ने मंजूरी दी है। कैबिनेट की बैठक में शिक्षा विभाग में ग्रुप बी के लिए जो सर्विस रूल है उनमें अमेंडमेंट करने पर भी मोहर लगी है। साथ ही साथ जो है वो ग्रुप सी के कर्मचारियों को लेकर भी शिक्षा विभाग में ग्रुप सी के लिए भी जो सर्विस रूल है उसमें अमेंडमेंट पर कैबिनेट की मोहर लगी है। तो इस तरह के आज की कैबिनेट की बैठक में तमाम बड़े फैसले लिए गए हैं, लेकिन जो सबसे मुख्य फैसलों में अगर हम बात करें तो जहां पर बजट सत्र की तारीख पर मोहर लगी है, वही बजट सत्र में धर्मांतरण को लेकर सरकार एक कानून लेकर आ रही है। साथ ही साथ राजस्व से जुड़े हुए बीस ऐसे कानून जिनकी आज के समय में उपयोगिता नहीं रह गई है, उनको जो है वो निरस्त करने के लिए एक जो विधेयक है सरकार वो भी बजट सत्र में लेकर आएगी। जी।
चलिए, तमाम जानकारी के लिए पवन आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो हरियाणा मंत्रिमंडल की अहम बैठक हुई, तमाम 28 एजेंडों पर चर्चा की गई। गैर कानूनी धर्मांतरण का जो मामला है वो भी कैबिनेट में मंजूरी दी गई है, पेश किया जाएगा। इसके साथ ही कई अहम मुद्दों पर भी चर्चा की गई। आगे।